लोभी पोपट खालील प्रश्नांची उत्तरे लिहा. Answer the following questions. क. पोपटाचा स्वभाव कसा होता? इसका मतलब है तोते का स्वभाव कैसा था। इसका जवाब होगा तोते का स्वभाव लालची था। उत्तर. पोपटाचा स्वभाव लोभी होता. पोपटाच्या मित्रांनी त्याला काय सांगितले? इसका मतलब है तोते के दोस्तों ने उससे क्या कहा। इसका जवाब होगा तोते के मित्रों ने उससे कहा, समुद्र बहुत विशाल है, उस द्वीप तक पहुंचना कठिन है, वहां मत जाओ। उत्तर. पोपटाच्या मित्रांनी त्याला सांगितले, समुद्र खूप विशाल आहे, त्या बेटापर्यंत पोहोचणे अवघड आहे, तू तिकडे जाऊ नकोस. ग. पोपटाला आनंद का झाला? इसका मतलब है तोता खुश क्यों था? इसका जवाब होगा तोता द्वीप पर फलों के पेड़ देखकर खुश हुआ। उत्तर. बेटावरील फळांची झाडे पाहून पोपटाला आनंद झाला. घ. पोपट का थकला होता? तोता क्यों थक गया था? इसका मतलब है अधिक खाने के कारण तथा पैर में फल पकड़ने के कारण भी वह जल्दी थक गया। उत्तर. खूप खाल्ल्यामुळे तसेच पायात पकडलेल्या फळामुळे तो लवकर थकला. लोभाचे फळ कसे असते? लालच का फल कैसा होता है? इसका जवाब होगा लालच का फल बुरा होता है। उत्तर. लोभाचे फळ वाईट असते. रिकाम्या जागा भरा. Fill in the blanks. होते, होती, होता, होती. होते, होता, होती, होते का मतलब है था, थी, थे. क. बेटावर अनेक फळांची झाडे होती. इसका मतलब है द्वीप पर बहुत सारे फलों के पेड़ थे। इसका जवाब है होती. ख. जंगलात अनेक पक्षी राहत होते. इसका मतलब है जंगल में बहुत से पक्षी रहते थे। इसका जवाब है होते. ग. सर्व पक्षी लोभाचे फळ वाईट असते यावर चर्चा करीत होती. इसका मतलब है सभी पक्षी चर्चा कर रहे थे कि लालच का फल बुरा होता है। इसका जवाब है होती. घ. पोपटाचा फळांचा लोभ वाढतच होता. इसका मतलब है तोते की फलों के प्रति लालसा बढ़ती जा रही थी। इसका जवाब है होता.
एक पोपट खूप लोभी होता। इसका मतलब है एक तोता बहुत लालची था। इसका जवाब है होता। विरुद्धार्थी शब्द लिहा। लोभी निर्लोभी। दुर्लक्ष लक्ष घनदाट विरळ। अवघड सोपे। दूर जवळ। संध्याकाळ सकाळ। खालील वाक्यातील नामे ओळखा। Identify the nouns. किसी भी व्यक्ति, वस्तु, जाति, भाव या स्थान के नाम को नाउन्स कहते हैं। दिनू हुशार मुलगा आहे। दिनू मुलगा नाउन्स आहे। शिक्षक वर्गात आले। शिक्षक वर्गात नाउन्स आहे। बागेत रंगीबेरंगी फुले आहे। बागेत फुले नाउन्स आहे। भारताची राजधानी दिल्ली आहे। भारताची दिल्ली नाउन्स आहे। फुलपाखरू सुंदर दिसते। फुलपाखरू नाउन आहे।